ठीक है, स्वागत है आप सभी का perfect stock market analysis channel में। आज हम एपिसोड में यहाँ पर एक स्ट्रैटेजी आप देखने वाले हैं और ये स्ट्रैटेजी बिल्कुल यहाँ पर काफ़ी सिंपल स्ट्रैटेजी है और आपको यहाँ पर क्या करना है, Option selling के बारे में यहाँ पर हम देखने वाले हैं। तो Option selling करने के लिए डायरेक्शनल Option selling है और साथ ही ये जो यहाँ पर आप करने वाले स्ट्रैटेजी, इसके अंदर आपको हर दिन एक ट्रेड मिलेगा। मतलब यहाँ पर आपको हर दिन एक ना एक या दो ट्रेड तो आपको डेफिनेटली यहाँ पर मिलेंगे ही हर दिन लगभग। और बाकी यहाँ पर देखेंगे यहाँ पर इसके अंदर मतलब जो तीनों इंडेक्स आपको यहाँ पर यूज़ करना है, जैसे कि यहाँ पर निफ्टी है, बैंक निफ्टी है और फाइनेंस है। अब देखिए यहाँ पर Option selling ही क्यों करना है ये हम यहाँ पर देखने वाले हैं। उसके बाद स्ट्रैटेजी जो क्या है और इसका रीज़न क्या है हम यहाँ पर किस तरीके से यहाँ पर देखने वाले हैं। देखिए सबसे पहले देखिए, कभी भी आप यहाँ पर कोई भी अगर यहाँ पर मतलब मान लेते हैं कि आप यहाँ पर trading यहाँ पर कर रहे हैं तो आपको यहाँ पर सबसे पहले आपकी स्ट्रैटेजी यहाँ पर किस तरीके से होनी चाहिए। आपकी स्ट्रैटेजी इस तरीके से होनी चाहिए कि बिल्कुल सिंपल होनी चाहिए। दूसरी चीज़, और यहाँ पर देखेंगे तो स्ट्रैटेजी सिंपल के साथ साथ आपके रूल मार्केट के हिसाब से चेंज नहीं होने चाहिए। मतलब क्या है, देखिए लोग यहाँ पर क्या करते हैं, प्राइस एक्शन भी यहाँ पर यूज़ करते हैं और प्राइस एक्शन में कभी-कभी क्या होता है तो जैसे कि यहाँ पर ट्रेंड लाइन काफ़ी यहाँ पर पॉपुलर है, तो इसके अंदर भी कभी-कभी क्या दिक्कत आती है, देखिए जैसे कि मान लेते हैं कि यहाँ से, तो थोड़ा मैं इसे क्या करता हूँ, ओके, और इस तरीके से, ठीक है, यहाँ पर देखिए। अब यहाँ पर सबसे पहले आप देखेंगे तो लगभग देखिए यहाँ पर ट्रेंड लाइन किस तरीके से यहाँ पर बन रही है। तो सबसे पहले अगर आप देखेंगे तो जैसे कि मान लेते हैं यहाँ पर आप ओके इस तरीके से ट्रेंड लाइन बन चुकी है। मैं आपको एक्चुअल में यहाँ पर दिखाता हूँ थोड़ा, ओके ठीक है। तो अब देखिए यहाँ पर जैसे कि आप देखेंगे, जैसे कि मैं यहाँ पर ट्रेंड लाइन ड्रॉ करता हूँ तो सबसे पहले देखिए अगर मैं इन पॉइंट्स को यहाँ पर ज्वाइन करूँगा तो सबसे पहले देखिए यह पॉइंट यहाँ पर बन चुका था, इस तरीके से ट्रेंड लाइन यहाँ पर बन चुकी है। तो यहाँ पर मैंने क्या किया, सबसे पहले मैंने इस पॉइंट को कंसिडर किया है, उसके बाद देखिए इस पॉइंट को कंसिडर किया है। अब इससे क्या हो चुका है, इन दोनों पॉइंट को कंसिडर किया तो यहाँ पर मुझे क्या है एक रेजिस्टेंस यहाँ पर मिल चुका था, यहाँ पर मैंने सेल किया था। लेकिन यहाँ पर क्या होता है, अब देखिए कभी-कभी लोग यहाँ पर भी क्या करते हैं, फिर से इस लाइन को एक्सटेंड करते और यहाँ पर भी लेते हैं ट्रेंड लाइन को, ओके यहाँ पर। और मार्केट ने क्या किया, यहाँ से थोड़ा नीचे जाने की कोशिश की और साइड होके यहाँ पर ऊपर चला गया। तो यहाँ पर आपका क्या हो जाएगा, स्टॉप लॉस हिट हो जाएगा। तो इस तरीके से होता है। तो लगभग यहाँ पर क्या होता है, ट्रेंड लाइन हर बार अच्छी यहाँ पर नहीं होती है। लेकिन दूसरी बात ये भी होता है, ट्रेंड लाइन काफ़ी यहाँ पर चेंजेस यहाँ पर होते हैं, पॉइंट के हिसाब से थोड़ा बहुत चेंजेस यहाँ पर ट्रेंड लाइन में आते हैं और इसकी वजह से क्या होता है, लोगों के अंदर कन्फ्यूजन भी थोड़ा बहुत ज़्यादा रहता है। मतलब क्या है कि आप यहाँ पर पहले तो यहाँ पर इस तरीके से इन पॉइंट को पकड़ के आप ट्रेंड लाइन ड्रॉ तो करेंगे, लेकिन बाद में क्या होता है, बाद में यहाँ पर क्या होता है, ट्रेंड लाइन, ये भी यहाँ पर ट्रेंड लाइन बन जाती है। ओके ठीक है, यहाँ पर इस तरीके से, ओके ये भी ट्रेंड लाइन बन जाती है। और यहाँ पर क्या हो, हो चुका है, ये पहला पॉइंट यहाँ पर बन चुका है, दूसरा और तीसरा पॉइंट पे थोड़ा बहुत नीचे गया और यहाँ से फिर से मार्केट ऊपर चला गया। तो इस तरीके से सिनेरियो बन जाते हैं। मतलब ट्रेंड लाइन में थोड़े बहुत यहाँ पर थोड़ा कन्फ्यूजन यहाँ पर रहता है और श्योरिटी थोड़ी कम यहाँ पर लगी रहती है, क्योंकि यहाँ पर क्या है कि ट्रेंड लाइन यहाँ पर हर पॉइंट के हिसाब से बदलती रहती है। ऐसे ट्रेंड लाइन ड्रॉ करेंगे तो भी यहाँ पर सही है। दूसरी बात ओके, और मल्टीपल पॉइंट यहाँ पर होते हैं और पॉइंट हमेशा चेंजेस यहाँ पर होते हैं, इसकी वजह से ट्रेंड लाइन के अंदर आपको थोड़ा कन्फ्यूजन यहाँ पर रहता है। जैसे कि यहाँ पर भी आप देखेंगे, अब यहाँ पर देखिए नीचे से आपको कितने ट्रेंड लाइन यहाँ पर दिखाई दे रही है, तो जैसे कि नीचे से यहाँ पर आप देखेंगे, नीचे से पहले देखिए इन पॉइंट को अगर मैं पकड़ूंगा तो इस तरीके से ट्रेंड लाइन ये भी यहाँ पर ट्रेंड लाइन बन रही है। दूसरी बात, अगर आप नीचे से देखेंगे तो इन पॉइंट को थोड़ा पकड़ेंगे, यहाँ पर देखिए वन मिनट, इस तरीके से यहाँ से पकड़ेंगे तो ये भी आपकी एक ट्रेंड लाइन यहाँ पर बन रही है। ओके ठीक है, यहाँ पर आप देखेंगे ओके इस तरीके से, तो ये जो होता है ना ट्रेंड लाइन, काफ़ी ट्रेंड लाइन यहाँ पर आपको देखने को मिलेंगे। तो ये इसी वजह से क्या होता है, लोगों को काफ़ी यहाँ पर कन्फ्यूजन हो जाता है और ट्रेंड लाइन कौन से ट्रेंड लाइन मुझे पकड़ना चाहिए। इस तरीके से मैंने एक ट्रेंड लाइन का एग्जांपल दिया आपको, बाकी के यहाँ पर काफ़ी है, डब्ल्यू पैटर्न है, एम पैटर्न है। ओके, उसके बाद यहाँ पर मतलब यहाँ पर काफ़ी यहाँ पर पैटर्न आपको देखने को मिलेंगे, हेड एंड शोल्डर पैटर्न है। ओके, इस तरीके से लोग यहाँ पर यूज़ करते हैं। तो उसके अंदर क्या होता है, थोड़ा बहुत यहाँ पर कन्फ्यूजन यहाँ पर रहता है और इसकी वजह से लोगों को ज़्यादा यहाँ पर कॉन्फिडेंस यहाँ पर नहीं रहता है अपने ट्रेड सेटअप पर। तो इसी वजह से लॉस करने का थोड़ा बहुत यहाँ पर कारण भी यहाँ पर होता है और आपने भी यहाँ पर इसे फेस किया होगा। तो हम यहाँ पर देखने वाले इस स्ट्रैटेजी इसके अंदर क्या क्या है। आपके सबसे पहले देखिए आपका रूल यहाँ पर फिक्स रहने वाला है। मार्केट यहाँ पर ओपन होने से पहले आपको पता है कि मुझे कहाँ पर क्या करना है। ओके, ये चीज़ें आपकी फिक्स है। दूसरी बात यहाँ पर क्या है कि लगभग आपके अगर रूल्स फिक्स है मार्केट में कहाँ पर मुझे क्या करना है, कहाँ पर मुझे सेल करना है, कहाँ पर मुझे बाय करना है। उसके बाद यहाँ पर हम देखने वाले हैं कि आपको यहाँ पर क्या करना है, यहाँ पर हैमर देखना है। सेलिंग के लिए आपको इस तरीके से हैमर यहाँ पर देखनी, इसका कलर कोई भी हो कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, लेकिन इसकी बॉडी जो है बॉडी से ज़्यादा इसके विक्स यहाँ पर होने चाहिए, ढाई गुना लगभग यहाँ पर होना चाहिए, दो या ढाई गुना थोड़ा बहुत यहाँ पर ध्यान में रखिए। उसके बाद देखिए दूसरी कैंडल जो होती है, जैसे कि मान लेते एक यहाँ पर एक रेड, यहाँ पर क्या हुआ मार्केट सबसे पहले देखिए मैं आपको सेलिंग का सिनेरियो बता रहा हूँ। देखिए मार्केट यहाँ पर क्या हुआ, इस तरीके से एक ग्रीन कैंडल बन गई। ओके, इस तरीके से। उसके बाद क्या हुआ, नेक्स्ट कैंडल यहाँ पर क्या हो चुकी है, जैसे कि मान लीजिए ये रेड कैंडल इस तरीके से यहाँ पर बन चुकी है। ओके, तो ये बेरिश यहाँ पर पैटर्न यहाँ पर बन चुका है। ओके, बेरिश एनगल्फिंग टाइप, और ये भी यहाँ पर एक पैटर्न अच्छा है। उसके बाद यहाँ पर तीसरा पैटर्न है, जैसे कि मान लेते हैं यहाँ पर कोई भी यहाँ पर एक ओके, जैसे कि मान लेते हैं इस तरीके से कोई एक कैंडल यहाँ पर बन चुकी है। उसके बाद नेक्स्ट कैंडल यहाँ पर क्या हो चुकी है, नेक्स्ट कैंडल यहाँ पर एक डोजी कैंडल बन चुकी है। ओके ठीक है, एक डोजी कैंडल। और उसके बाद यहाँ पर नेक्स्ट यहाँ पर क्या हो चुका है, तो लगभग यहाँ पर देखिए इस तरीके से, ओके, तो इस तरीके से कैंडल यहाँ पर बन चुकी है। तो इसके बाद आपको क्या करना है, इन सिनेरियो में आपको सेलिंग के बारे में सोचना है। लेकिन सेल का ट्रेड आपका एग्जीक्यूट कब हो जाएगा, जब इसका लो ब्रेक हो जाएगा, इसका लो ब्रेक हो जाएगा और इसका लो ब्रेक हो जाएगा, तब आपको सेल करना है। ओके, ये बात यहाँ पर आपको ध्यान में रखना है। सेम आपको बाय कब करना है, देखिए बाय करते टाइम आपको क्या करना है, बाय करते टाइम भी देखिए बाय करते टाइम आपको यहाँ पर क्या है, एक बुलिश कैंडल यहाँ पर बननी चाहिए। ओके, इस तरीके से। उसके बाद आपको अगर बाय करना है तो जैसे कि मान लेते हैं मार्केट नीचे गिर गया, ओके, इस तरीके से ये रेड कैंडल यहाँ पर बन चुकी है। उसके बाद यहाँ पर क्या हुआ है, एक ग्रीन कैंडल यहाँ पर बन चुकी है अपोजिट में। ओके, तो इस तरीके से सिचुएशन जब भी बनेगा, जब भी इसका हाई ब्रेक हो जाएगा तो आपको बाय करना है। उसके बाद थर्ड इसके अपोजिट, तो जैसे कि मान लेते हैं यहाँ पर मार्केट यहाँ पर गिर चुका है, ओके, इस तरीके से। उसके बाद यहाँ पर एक डोजी कैंडल बन चुकी है और उसके बाद यहाँ पर एक ग्रीन कैंडल यहाँ पर बन चुकी है। ओके, इस तरीके से। तो यहाँ पर आपको बाय करना है, ओके, और यहाँ पर आपको क्या करना है, सेल करना है। ओके, ये यहाँ पर आपको ध्यान में रखना है। लेकिन सेल ट्रेड आपका ट्रिगर कब हो जाएगा, जब आप सेल का नीचे का लो ब्रेक हो जाएगा तभी यहाँ पर ट्रिगर हो जाएगा, और आपका बाय का ट्रेड इसका हाई ब्रेक हो जाएगा तभी हो जाएगा। आपका स्टॉप लॉस रहेगा इसके नीचे, ओके, यहाँ पर, इसके नीचे यहाँ पर, इसके नीचे यहाँ पर, ओके, ठीक है, यहाँ पर, और यहाँ पर आपका ऊपर स्टॉप लॉस यहाँ पर रहेगा सेल करते टाइम। ओके, इस तरीके से। अब इसे ध्यान में रखिए। अब देखिए अगला स्टेप क्या है, आपको यहाँ पर क्या करना है। अब देखिए इसे हम जो यूज़ करने वाले हैं तीनों इंडेक्स में, निफ्टी, बैंक निफ्टी और फिन निफ्टी, इन तीनों इंडेक्स में आपको इसे इस्तेमाल करना है और Option selling ही करना है। ओके, तो Option selling का अगर पता नहीं है तो Option selling के मैंने लगभग मतलब ऑप्शन चेन के बारे में मैंने ऑलरेडी वीडियो बनाई है, वो जाकर आप देख सकते हैं। अब देखिए सबसे पहले आपको यहाँ पर क्या करना है, इंडिकेटर यहाँ पर यूज़ करना है। अब देखिए ये इंडिकेटर क्या है, तो इसका इस्तेमाल आपको करना है। यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा pivot, okay, pivot point standard, इसे ध्यान में रखिए। ओके, ठीक है, ये नाम यहाँ पर देखिए पिवट पॉइंट स्टैंडर्ड। ओके, अब देखिए यहाँ पर क्या हो जाएगा, आपको जैसे मार्केट जैसे कि मान लीजिए सुबह नौ बजकर पंद्रह मिनट हो जाएंगे ना, तो ये इंडिकेटर आपको इस तरीके से लाइन यहाँ पर दिखाई देगा, उस दिन आपको क्या क्या यहाँ पर करना है। तो देखिए पिवट पॉइंट में आपको यहाँ पर देखने को मिलेगा क्या क्या। देखिए सबसे पहले देखिए पिवट पॉइंट में आपको ओके, आपको यहाँ पर सबसे पहले देखिए ये पिवट पॉइंट यहाँ पर देखने को मिलेगा इस तरीके से। ओके, ये पिवट। अब देखिए पिवट जो है ना एक न्यूट्रल लेवल होती है, मतलब क्या है, पिवट पर मान लीजिए पिवट एक न्यूट्रल लेवल होती है, मतलब क्या है, देखिए अगर मार्केट पिवट के ऊपर ओपन हो गया और ऊपर से अगर नीचे गिरने लगा तो एक सपोर्ट का काम करेगा, लेकिन अगर मार्केट पिवट के नीचे ओपन हो जाएगा तो मार्केट जैसे ही ऊपर जाएगा तो ये पिवट रेजिस्टेंस का काम करेगा। ओके, इस तरीके से। तो ये यहाँ पर आपको ध्यान में रखना है। तो और देखिए दूसरी बात जो है आपको यहाँ पर देखने को मिलेगी आर वन, are to, ऊपर भी आपको आर थ्री यहाँ पर देखने को मिलेंगे। एक रेजिस्टेंस का काम करेंगे, ये यहाँ पर आपको ध्यान में रखना है। ये are to भी रेजिस्टेंस का काम करेगा, ये यहाँ पर आपको ध्यान में रखना है। ओके, तो मान लेते हैं कि मार्केट अगर यहाँ पर ओपन हो गया, ओके यहाँ पर ओपन हो गया और यहाँ से मार्केट ऐसा ऊपर जाने लगा, तो यहाँ पर कोई भी एक सेलिंग का सिनेरियो बनेगा तो आपको क्या करना है, वहाँ पर आपको सेल करना है। हमेशा ध्यान में रखिए जब भी आप सेल कर रहे हैं तो जिस कैंडल पर आप सेल कर रहे हैं वो उस दिन का हाईएस्ट पॉइंट होना चाहिए। तो जैसे कि यहाँ पर देखेंगे आप, ये सबसे पहले सेल का सिनेरियो बन चुका है, लेकिन यहाँ पर सेल का ट्रेड, ट्रेड यहाँ पर नहीं था। लेकिन अगर अगले टाइम मार्केट जैसे इस दिन देखिए, मार्केट जैसे इसका हाई ब्रेक करेगा, यहाँ पर हाई ब्रेक करके यहाँ पर कैंडल बनाएगा सेलिंग का, तभी आपको सेल करना है। ओके, मतलब क्या है, जब भी आप सेल कर रहे हैं तो सेल करते टाइम जो भी कैंडल आपकी बन चुकी है सेलिंग का, आपको यहाँ पर इंडिकेशन यहाँ पर दे रहा है, या बेरिश कैंडल बन चुकी है, तो जो बेरिश कैंडल बन चुके हैं ना उसका हाई जो है उस डे का हाई होना चाहिए, हाई होना चाहिए। ओके ठीक है, ये यहाँ पर आपको ध्यान में रखना है। और जैसे उसका लो ब्रेक हो जाएगा तो आपको सेल करना है। ओके, यहाँ पर तो ये बनना चाहिए आर वन के नज़दीक यहाँ पर या are to के नज़दीक। ओके, तो इन रेजिस्टेंस के नज़दीक यहाँ पर बनना चाहिए, थोड़ा बहुत ऊपर यहाँ पर चलेगा, इसे आप एक्सेप्ट यहाँ पर कर सकते हैं। उसी तरह अगर मान लेते हैं मार्केट यहाँ पर ओपन हो गया पिवट पॉइंट के नीचे, या कभी भी जैसे कि मान लेते हैं पिवट पॉइंट के ऊपर भी, लेकिन मार्केट गिरते गिरते कोई यहाँ पर बाइंग का सिनेरियो नहीं बन चुका है, तो और उसके बाद मार्केट फिर से नीचे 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 आ रहा है और यहाँ पर यस वन पर आ चुका है, तो यस वन एक सपोर्ट का काम करेगा। तो जैसे यस वन पर आ जाएगा तो कोई अगर एक हैमर यहाँ पर बन जाएगी या बुलिश कैंडल कोई भी यहाँ पर पैटर्न यहाँ पर बन जाएगा, तो उसके बाद आपको यहाँ पर बाय करना है। लेकिन बाय करते टाइम यही बात है यहाँ पर आपको ध्यान में रखना है कि जो भी आप किसी भी कैंडल पर बाय कर रहे हैं तो वो कैंडल का लो जो होना चाहिए उस दिन का क्या होना चाहिए, उस दिन का लोएस्ट पॉइंट होना चाहिए। ओके, मतलब जिस दिन जैसे कि ये सेवन डेट है तो सेवन तारीख को जब भी मार्केट स्टार्ट हुआ है तो मार्केट ने सुबह यहाँ पर गया था, फिर ऊपर गया था, फिर नीचे आया था, तो ये क्या है मार्केट का लो बन चुका है। ओके ठीक है, तब आपको बाय करना है जैसे इसका हाई ब्रेक हो जाएगा ओके अप साइड में, और उसका स्टॉप लॉस नीचे रहेगा। तो ये यहाँ पर आपको ध्यान में रखना है। तो इस तरीके से यहाँ पर आपको करना है। तो चलिए मैं आपको कुछ एग्जाम्पल यहाँ पर दिखाता हूँ। अब देखिए इसके लिए आपको क्या करना है, टाइम फ्रेम किस तरीके से यूज़ करना है। जैसे कि मान लीजिए ओके यहाँ पर देखिए, तो जैसे कि यहाँ पर देखिए अभी आज के दिन यहाँ पर क्या हुआ था बैंक निफ्टी में, देखिए ये मैंने फाइव मिनट का चार्ट लगाया है। आप यहाँ पर क्या कर सकते हैं, थ्री मिनट का चार्ट, फाइव मिनट का चार्ट और पंद्रह मिनट का चार्ट यहाँ पर इस्तेमाल कर सकते हैं।
तो सबसे पहले आपको देखना है कि जैसे कि मान लेते हैं मार्केट ऊपर से आ गया और इस तरीके से आ गया और यहाँ पर सपोर्ट पे आ गया। सपोर्ट पे आने के बाद देखना है, अगर मान लेते हैं कि थ्री मिनट में कोई अगर सिनेरियो नहीं बन चुका है बाइंग का, तो हो सकता है फाइव मिनट में यहाँ पर बन जाए, तो फाइव मिनट में आप बाय कर सकते हैं। हो सकता है कभी कभी पंद्रह मिनट में बन जाए तो उसका भी आप इस्तेमाल कर सकते हैं। लेकिन सिनेरियो बहुत ही अच्छा होना चाहिए, पैटर्न अच्छा होना चाहिए, ये सभी चीज़ें आपको फॉलो करनी है। ओके, तो चलिए मैं आपको एग्जाम्पल यहाँ पर दिखाता हूँ। तो जैसे कि देखिए अभी निफ्टी में, बैंक निफ्टी में आज बन चुका था एक थ्री मिनट में, देखिए। ओके ठीक है। तो अब देखिए ये सेवन तारीख का है। ओके, ये सेवन तारीख आपको दिख रही है। मार्केट देखिए सबसे पहले यहाँ पर ओपन हुआ था, पिवट पॉइंट देखिए पिवट पॉइंट के ऊपर मार्केट ओपन हुआ था। उसके बाद मार्केट सीधा नीचे आने लगा आने लगा। ओके, कोई भी बाइंग का सिनेरियो नहीं बन चुका है और यहाँ पर भी नहीं, ये कैंडल अच्छी खासी नहीं है। उसके बाद देखिए इस कैंडल पे यहाँ पर बन चुका था, लेकिन इसका हाई ब्रेक नहीं हुआ था, इसलिए एंट्री यहाँ पर भी ट्रिगर नहीं हुई। उसके बाद देखिए थ्री मिनट में देखिए यहाँ पर बन चुका था। ओके ठीक है, देखिए ये हैमर यहाँ पर बन चुकी है, अच्छी खासी हैमर यहाँ पर बन चुकी है। तो आपको क्या करना है, जैसे हाई ब्रेक हो जाएगा और हाई ब्रेक होने से पहले देखिए मार्केट का डे का लो क्या है, मतलब क्या है, देखिए इस कैंडल का लो ही डे का लो है। ओके ठीक है, यहाँ पर आप देखेंगे। ओके, और यहाँ पर आपको क्या करना है, इसका हाई के ब्रेक के बाद बाय करना है और यहाँ पर नीचे आपको स्टॉप लॉस लगाना है। बाय करना है मतलब क्या है, आपको क्या करना है, ऑप्शन देखिए यहाँ पर कौन सा ऑप्शन दिख रहा है आपको, सैंतालीस हज़ार आठ सौ का ऑप्शन यहाँ पर आप सेल कर सकते हैं। स्टॉप लॉस जैसे ही ये नीचे नीचे मार्केट आने लगेगा, इसका लो ब्रेक हो जाएगा तो आपको एग्जिट कर देना है। ओके, स्टॉप लॉस इस तरीके से रहेगा आपको, नहीं तो सैंतालीस हज़ार आठ सौ का यहाँ पर क्या कर सकते हैं आप, यहाँ पर ऑप्शन की यहाँ पर चार्ट ओपन कर सकते हैं। उसके अंदर आप देख सकते हैं कि थ्री मिनट में ये जो कैंडल बन चुकी है सेम टाइम फ्रेम की और सेम टाइम पर जो कैंडल बन चुकी है उसका लो कितना था, उस तरीके से भी आप स्टॉप लॉस लगा सकते हैं। और देखिए यहाँ से टारगेट यहाँ पर आपका डन यहाँ पर हो चुका है। तो टारगेट आप लेते समय क्या करिए, हमेशा ट्रेल करते जाइए। जैसे कि मान लेते हैं यहाँ पर क्या हुआ है, मार्केट यहाँ से ऊपर गया, फिर से नीचे आया, ऊपर गया, तो आपका स्टॉप लॉस कहाँ पर आ जाएगा, यहाँ पर आ जाएगा। फिर जैसे ही इसका हाई ब्रेक हो जाएगा, फिर से देखिए ऊपर गया, नीचे आया, फिर से ऊपर गया, ठीक है, आपका स्टॉप लॉस यहाँ पर आएगा और यहाँ पर आप क्या हो जाएंगे, एग्जिट यहाँ पर हो जाएंगे। लेकिन देखिए कभी-कभी आपका स्टॉप लॉस काफ़ी कम पर एग्जिट हो जाएंगे, कभी-कभी आपका आ, मतलब मान लेते हैं, जैसे कि मान लेते हैं आपका टारगेट के नज़दीक चला जाएगा और फिर से नीचे आ जाएगा, तब आप कॉस्ट टू कॉस्ट निकल जाएंगे। तो ये होता ही रहेगा। लेकिन कभी-कभी आपको काफ़ी बड़े-बड़े टारगेट यहाँ पर मिलेंगे, हाँ, जैसे कि आप ट्रेल करेंगे तो, तो ये होता है। ट्रेलिंग करने का बेनिफिट भी है और लॉसेस भी है, तो ये बातें यहाँ पर आपको ध्यान में रखना। ओके, इस तरीके से तो ये तो होगा। यहाँ पर एक बाइंग का सिनेरियो हमने देखा था, तो जैसे कि और सिनेरियो यहाँ पर देखते हैं। अब देखिए यहाँ पर यहाँ पर क्या हुआ है, देखिए पिवट पॉइंट के यहाँ पर मार्केट ओपन हुआ, मार्केट यहाँ पर सपोर्ट लेके ऊपर चला गया। अब यहाँ पर देखिए इसको यहाँ पर आपको सेल नहीं करना है। क्यों नहीं करना था, देखिए मेरा कहने का मतलब क्या है, देखिए इसके अंदर क्या हो रहा है ना, एक काफ़ी बड़ा स्टॉप लॉस यहाँ पर जा रहा है। तो मैं आपको थोड़ा दिखाता हूँ यहाँ पर देखिए, तो जैसे कि मान लेते हैं यहाँ पर मैंने क्या किया, आ, सेलिंग का, ठीक है, ओके, तो यहाँ पर मैंने सेल कर लिया। तो देखिए स्टॉप लॉस कितना बड़ा जा रहा है, स्टॉप लॉस 143 पॉइंट का स्टॉप लॉस यहाँ पर जा रहा है। ओके ठीक है, मतलब 143 पॉइंट। तो बैंक निफ्टी में 143 पॉइंट का स्टॉप लॉस अगर आप ले लेंगे इतना बड़ा स्टॉप लॉस, तो एक अच्छी बात नहीं है। तो ऐसे टाइम को आपको थोड़ा अवॉइड ही करिए, ओके, क्योंकि अगर इतना बड़ा स्टॉप लॉस ले लेंगे तो थोड़ी दिक्कत वाली बातें आ सकती है। तो ये यहाँ पर आपको ध्यान में रखना है। तो यहाँ पर आपको ट्रेल, ट्रेड नहीं करना था। उसके बाद देखिए यहाँ पर क्या हुआ है, तो लगभग आप देखेंगे यहाँ पर भी देखिए कुछ सीनरियो अच्छा खासा नहीं है। और उसके बाद यहाँ पर आप देखेंगे लगभग, तो देखिए यहाँ पर कुछ भी आपको नहीं दिख रहा है अच्छा। तो उसके बाद क्या करिए, फाइव मिनट पर चले जाइए। फाइव मिनट में देखिए कुछ अच्छा खासा ट्रेड यहाँ पर बन रहा था या नहीं। देखिए फाइव मिनट में भी कोई अच्छा खासा नहीं है, इतना अच्छा खासा। उसके बाद आपको क्या करना है, यहाँ पर कोई भी नहीं बन चुका है, तो आपको नेक्स्ट ट्रेड कब एक मतलब यहाँ पर हो जाएगा, जब इसका हाई ब्रेक होके मार्केट ऊपर चला जाएगा ना, तब भी आपका ट्रेड बनेगा। ओके ठीक है, मतलब उसी कैंडल पर बनेगा। तो यहाँ पर देखिए क्या हो चुका था, यहाँ पर एक ट्रेड बन चुका था। यहाँ पर देखिए यहाँ पर लो ब्रेक हुआ और आपका ट्रेड यहाँ पर बन चुका था और मार्केट यहाँ पर सीधा नीचे यहाँ पर चला गया था। ओके ठीक है, यहाँ पर देखिए यहाँ पर लो ब्रेक हुआ, यहाँ पर आपका स्टॉप लॉस और बिल्कुल ये डे का हाई है। ओके ठीक है, इसका हाई भी ब्रेक यहाँ पर किया था इसने यहाँ पर, ओके इस तरीके से। और लो का देखिए मार्केट ने काफ़ी अच्छा मोमेंटम यहाँ पर दिया था। तो इस तरीके से आपको ट्रेड में थे। ओके ठीक है, देखिए are to के नज़दीक यहाँ पर बन चुका था। तो ये बातें यहाँ पर आपको ध्यान में रखना है। ये आपको सेलिंग करते time R one, R two, R three, okay resistance के नज़दीक। और बाय अगर आपको करना है तो बाय करते टाइम आपको क्या करना है, देखिए बाय का मैं आपको एक सिनेरियो यहाँ पर दिखाता हूँ। यहाँ पर तो नहीं है क्योंकि यहाँ पर क्या है, इसका लो यहाँ पर था, कोई भी ट्रेड एक्टिवेट नहीं हुआ। अब देखिए सबसे पहले यहाँ पर देखिए पिवट के यहाँ पर क्या हुआ था, यहाँ पर एक बन चुका था ओके सिनेरियो। लेकिन यहाँ पर देखिए अब यहाँ पर आपको पकड़ में कैसे आ जाएगा, तो थ्री मिनट में चले जाइए और थ्री मिनट में देखिए यहाँ पर ओके देखिए ये पिवट पॉइंट है। पिवट पॉइंट देखिए मार्केट सबसे पहले यहाँ पर ओपन हुआ, ओपन होने के बाद देखिए मार्केट ऊपर गया, नीचे आते टाइम तो कोई सिनेरियो नहीं बन चुका था।
उसके बाद देखिए मार्केट नीचे आ गया, ऊपर गया, नीचे आया। उसके बाद देखिए यहाँ पर एक सिनेरियो यहाँ पर बन चुका है, ओके, बाइंग का। तो बाइंग का सिनेरियो बनने के बाद देखिए अब ये देखिए यहाँ पर आपको कभी भी आपको स्टॉप लॉस थोड़ा नीचे लगाना है, ओके ठीक है। लेकिन यहाँ पर थोड़ा बहुत कभी कभी कोई एग्जिट हो जाएगा, कोई नहीं हो जाएगा, लेकिन थोड़ा बहुत यहाँ पर आप नॉर्मल यहाँ पर क्या कर सकते हैं, यहाँ पर रह सकते हैं, ओके ठीक है। अब डिपेंड है आप कितने आपको प्रैक्टिस है इस तरीके से, क्योंकि हमेशा आपको सिस्टम में स्टॉप लॉस लगा के नहीं रखना है आपको। आ, क्या है, जैसे कि मान लेते हैं मार्केट यहाँ पर मैंने एंटर कर ली, उसके बाद देखिए एंटर करने के बाद यहाँ पर क्या हुआ, मार्केट नीचे आने लगा, नीचे आने लगा, ओके ठीक है। यहाँ पर देखिए नीचे आने लगा तो आप यहाँ पर क्या कर सकते हैं, जैसे इसके नीचे चला जाएगा ना, थोड़ा बहुत चला जाएगा तो आप एग्जिट कर सकते हैं ऑर्डर, ओके। लेकिन ये मैनुअली करेंगे तो अच्छा रहेगा, क्योंकि अगर आप सिस्टम में लगा के रखेंगे ना, थोड़ा बहुत क्या होता है मार्केट कभी कभी एक आधा थोड़ा बहुत यहाँ पर नॉर्मल स्पाइक मारेगा तभी आपको यहाँ पर हिट हो जाएगा, ओके। ये यहाँ पर तो थोड़ा बहुत यहाँ पर ट्राई कर सकते हैं आप। देखिए स्टार्टिंग में थोड़ा बहुत आप स्ट्रिक्टली ट्राई करिए और इसके बाद देखिए यहाँ पर क्या हुआ, जैसे इसका हाई ब्रेक हुआ यहाँ पर आपको एंट्री करना है, स्टॉप लॉस आपको नीचे है। उसके बाद देखिए मार्केट ने कितना अच्छा मोमेंटम यहाँ पर दिया इस तरीके से। उसके बाद देखिए मार्केट ने यहाँ पर भी एक अच्छा खासा दिया, लेकिन इसका कैंडल का थोड़ा बहुत देखिए, थोड़ा बहुत अगर आप देखेंगे इसे थोड़ा यहाँ पर फाइव मिनट में लगाएंगे, ओके फाइव मिनट में देखिए, फाइव मिनट में यहाँ पर देखिए, देखा ये डे का हाई भी है और कैसे यहाँ पर लो ब्रेक होगा, मार्केट सीधा धड़म से नीचे यहाँ पर गिर चुका है। तो काफ़ी अच्छा मोमेंटम यहाँ पर हो चुका है, ओके ठीक है। यहाँ पर भी आप यहाँ पर देखेंगे तो इस तरीके से आपको क्या करना है। और बाइंग का सिनेरियो यहाँ पर देखिए, बाइंग का, ओके ठीक है, तो बाइंग का यहाँ पर बन चुका है या नहीं। और देखिए स्टार्टिंग में हमेशा ध्यान में रखिए दिन का आपको एक ही ट्रेड करना है, वो अगर प्रॉफिटेबल हो जाएगा उसके बाद आपको नेक्स्ट ट्रेड नहीं करना है। तो यहाँ पर देखिए, लेकिन ये काफ़ी यहाँ पर बड़ा यहाँ पर बन चुका है, शायद मुझे यहाँ पर लगता है बड़े ज़्यादा पॉइंट्स यहाँ पर है, ओके चल जाएगा ये, क्योंकि हंड्रेड पॉइंट्स का स्टॉप लॉस है। तो आप यहाँ पर क्या कर सकते हैं आपके हिसाब से, यहाँ पर क्या कर सकते हैं आप, थोड़ा बहुत यहाँ पर देखिए। अभी यहाँ पर आपको क्या क्या करना है, देखिए हंड्रेड पॉइंट का जा रहा है तो आपको यहाँ पर क्या करना है, तो यहाँ पर आपका कितना forty seven thousand one hundred eighty five मतलब लगभग, ओके, तो one hundred forty seven thousand one hundred का आप यहाँ पर क्या कर सकते हैं, पुट यहाँ पर सेल कर सकते हैं, जैसे इसका हाई ब्रेक हो जाएगा तो, ओके। तो देखिए डीके कितना हो रहा है, ओके, तो इसका डेल्टा वगैरह बाकी सभी चीज़ें कितना है उसका यहाँ पर देखिए, और उसके हिसाब से यहाँ पर करिए थीटा वगैरह कितना है इसका, ओके ठीक है। तो उसके हिसाब से अगर आप करेंगे तो थोड़ा बहुत क्या हो जाएगा, आपको यहाँ पर पता चलेगा कि यहाँ पर मार्केट में यहाँ पर मेरा स्टॉप लॉस कितना जा सकता है। नहीं तो क्या कर सकते हैं आप, ऑप्शन का चार्ट ओपन करिए सेम टाइम फ्रेम पर, मतलब पाँच थ्री मिनट का अगर आप देख रहे हैं तो थ्री मिनट में देखिए ये कैंडल के थ्री मिनट में ही उस ऑप्शन का चार्ट देखिए और उसमें देखिए उसका प्राइस कितना है और उस चा, चार्ट में कैंडल का लो कितना था, प्राइस कितना था, तो उस हिसाब से भी आपको स्टॉप लॉस का पता यहाँ पर चलेगा, ओके, इस तरीके से। और डे का हमेशा एक ही ट्रेड यहाँ पर करना है।
वो प्रॉफिटेबल हो जाएगा तो उसके बाद आपको नेक्स्ट ट्रेड नहीं करना है। अगर मान लीजिए पहला ट्रेड आपका लॉस हो जाएगा तो नेक्स्ट ट्रेड में आप जा सकते हैं, तो दिन में दो ही ट्रेड यहाँ पर आप ले सकते हैं। तो इस तरीके से अगर आप ट्राई करेंगे तो देखिए आपको काफ़ी अच्छा यहाँ पर मतलब पता चलेगा मार्केट में किस तरीके से आपको करना है और डेली आपको यही फॉलो करना है, बाकी कुछ मत फॉलो करिए, आपको पता चलेगा मार्केट बहुत ही अच्छा आपको रिवार्ड यहाँ पर दे देगा। और आपको कुछ दिनों के लिए फॉलो करके देखिए, या तो आप यहाँ पर पेपर ट्रेड करके देखिए, तो पेपर ट्रेड करने से तो अच्छे है, थोड़ा बहुत अगर एक लॉट पे अगर आप करेंगे तो काफ़ी थोड़ा यहाँ पर देखिए तो थोड़ा आउट ऑफ द मनी और भी अगर आप सेल करेंगे तो आपको थोड़ा बहुत और भी अच्छा यहाँ पर अच्छा यहाँ पर रहेगा, आपको प्रॉफिट भी दिखने लगेंगे और बाद में आपको पता चलेगा मार्केट कितना अच्छा आपको रिस्पांस यहाँ पर दे रहा है, मतलब कितने अच्छे प्रॉफिट करके यहाँ पर दे रहा है। अब देखिए अच्छे प्रॉफिट का मतलब ये नहीं कि हर दिन आपको one S two two three four five यहाँ पर मिलेगा, हो सकता है कभी कभी आपको one S two one point five मिलेगा, कभी कभी आप ओके। तो इस तरीके से आप थोड़ा बहुत क्या करना देखिए, अगर लंबे टारगेट आपको लेना है ना तो हमेशा ट्रेल करते जाइए। जैसे कि मान लेते हैं यहाँ पर आपने एंट्री ले ली, अब एंट्री लेने के बाद थोड़ा बहुत नीचे आ गया तो इस तरीके से देखिए यहाँ पर इस साइड भी यहाँ पर चलने लगा। उसके बाद देखिए जैसे ही ये यहाँ पर आ चुका है, जैसे ये प्रीवियस हाई को ब्रेक करेगा तो यहाँ पर क्या करना, स्टॉप लॉस आपको यहाँ पर लेकर आना है। उसके बाद देखिए यहाँ पर ऐसा ऐसा चलने लगा, ओके। जैसे ये हाई ब्रेक हो जाएगा तो आपको स्टॉप लॉस यहाँ पर लेकर आना है। अब देखिए इतना तो आपको देना ही पड़ेगा आपको ट्रेलिंग करने के लिए, क्योंकि अगर आप इतना दे देंगे ना तो इससे क्या हो जाएगा, देखिए आपको ये बड़े प्रॉफिट यहाँ पर मिलने लगेंगे, ओके ठीक है। अभी ये बड़ा प्रॉफिट आपको किस वजह से मिल चुका है, क्योंकि आपने इतना रिस्क यहाँ पर लिया था ये ट्रेलिंग का, ओके, इस तरीके से। तो थोड़ा बहुत और भी थोड़ा कम कर सकते हैं आप इस तरीके से भी। तो ये होता है हमेशा आपको ट्रेलिंग करने का बेनिफिट। तो इस तरीके से दोस्तों, तो चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में। वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक करिए और अगर हम चैनल को Subscribe नहीं किया है तो Subscribe करिए perfect stock market analysis channel को। Thanks for watching this video.